ये प्रशांत पांडे, ये चुलबुल पांडे है, जिसको अपना जात नेता नहीं मानता है, वो दोसर जात के नेता बनने के लिए चला है। ये मुसलमान के बीच जाएंगे, ये दलित के बीच जाएंगे, ये पिछड़ा के बीच जाएंगे, ये अत्यंत पिछड़ा के बीच जाएंगे। ये प्रशांत पांडे हैं, ब्राह्मण हैं, ये कभी ब्राह्मण के बीच जाते हैं? यह शेर के खाल पीन के यह दलित पिछड़ा अत्यंत पिछड़ा को जो है गिलना चाह रहा है, निगलना चाह रहा है। प्रशांत किशोर अपने मुंह से इस बात को सिद्ध कर दिया कि वास्तव में हम नचनिया। बिहार के जनता का अपमानित वाला शब्द बोला है, भूखा नंगा बोला है।
कहते हैं कि ग्रेजुएट पास लड़का कैसे नौवीं फेल को अपना मुख्यमंत्री मानेगा?
इसके जैसा जैसा ग्रेजुएट हम लोगों के इलाका में बकरी चराता है, जाके देखिए। और इनके जैसा जैसा लोग, हमारा पिताजी नाम लिखाता है अशरफी सदा, हम लिखाते हैं rambriksh sada, तो इनका पिताजी जब पांडे लिखाता है तो ये क्यों नहीं पांडे लिखाता है? बोले प्रशांत पांडे है दम प्रशांत पांडे में, क्यों नहीं वक्फ बोर्ड पर बोलता है, क्यों नहीं आरक्षण खत्म कर दिया उस पर बोलता है, क्यों नहीं देश में जातीय जनगणना पर बोलता है, क्यों नहीं बिहार में विशेष राज्य के दर्जा पर बोलता है? दही जम गया है मुंह में प्रशांत पांडे को। बिहार के जनता के इन्होंने कहा है कि 30 साल 35 साल ये लोगों को लूटा। हम प्रशांत पांडे से कहना चाहते हैं, इनका जो बाप दादा था, जो पूर्वज था, बरसों बरसों से इस देश को लूटा, उसका जवाब क्या देगा? तीसरे साल में इनको दिमाग खराब हो रहा है।
अगले साल विधानसभा चुनाव है, जिसको लेकर जो है सारी दल तैयारियों में जुटी हुई है। एक तरफ जहां नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav भी आभार यात्रा पे निकले हुए हैं, दूसरी तरफ एनडीए के दल है वो भी अपने क्षेत्र में घूम रहे हैं, और तीसरे जो नए चेहरे हैं प्रशांत किशोर, जो लगातार दावे कर रहे हैं कि 2025 में वो सरकार बना रहे हैं। कुछ दिनों पहले आरजेडी के विधायक हैं हमारे साथ rambriksh sada जी, इनसे हमने इंटरव्यू लिया था, तब इन्होंने कहा था कि वो तो नचनिया है, जहां पैसा मिलता है वहां नाचने गाने चला जाता है। इसको लेकर अब जो है प्रशांत किशोर ने जवाब दिया है rambriksh sada जी को। रजत शर्मा के शो में जब गए थे प्रशांत किशोर, तब जब रजत शर्मा ने पूछा कि आरजेडी के एक विधायक है जो आपको कह रहे हैं कि आप तो नचनिया है, पैसा जहां मिलता है वहां नाचने चले जाते हैं, तो क्या कुछ जवाब पहले दिया है प्रशांत किशोर ने, वो सुनिए आप। सर आपके लिए जवाब आया है, सुनिए।
और एक आरजेडी के नेता हैं रामवृक्ष, उन्होंने कहा कि इनका काम नचनिया वाला है, जहां पैसा मिलेगा वहां नाचने चले जाए।
किसने मुझे पैसा दिया? बिहार की जनता ने। उसके बिहार के तुम लोगों ने जो 30 साल बिहार को चलाया, उसका नतीजा यह है कि बिहार में 2/3 लोग दिन का 100 रुपया नहीं कमाते। बिहार को तो लूट के तुमने भूखा नंगा बना दिया। कौन पैसा देगा बिहार में मुझे नाचने के लिए या गाने के लिए? हम तो अपना पैसा लगाकर अपना हारमोनियम लेकर खुद ही गा रहे हैं।
आप लोगों ने 30 सालों में ऐसा कर दिया कि 2/3 लोग बिहार में 100 रुपया नहीं कमा रहे हैं। पूरा बिहार को आपने भूखा नंगा कर दिया। प्रशांत किशोर आपको जवाब दिया।
बहुत बहुत धन्यवाद।
ये प्रशांत पांडे जी का जवाब है, नचनिया वाला।
हाँ, देखेंगे नहीं आप?
हम तो अभी सुने हैं आपके चैनल के माध्यम से नचनिया वाला, तो इनका तो काम हम बोले कि नचनिया है, कभी बीजेपी से पैसा लेके उनके पार्टी की तरफ नाचता है, कभी जदयू से पैसा लेके नाचता है।
हाँ।
इनका प्रवक्ता बोला, अभी ये बोल रहे थे ना कि बिहार के जनता जो है से लूट लिया, बर्बाद कर दिया, और बिहार के जनता का अपमानित वाला शब्द बोला है, भूखा नंगा बोला है। ये प्रशांत पांडे हम लोगों के नेता आदरणीय बाबू tejashwi yadav जी को नौवीं पास कहते हैं, ये तो तीसरा पास भी नहीं है, नौवीं फेल कहते हैं, ये तो तीसरा फेल है।
नौवीं फेल। हम्म।
तीसरा फेल आदमी भी ऐसा भाषा का प्रयोग नहीं कर सकेगा, बिहार के लोगों को भूखा नंगा नहीं कर सकेगा।
आप लोग बिहार के जनता को भूखा नंगा कर दिया।
और बिहार के जनता के इन्होंने कहा है कि 30 साल 35 साल ये लोगों को लूटा, तो हम प्रशांत पांडे से कहना चाहते हैं, इनका जो बाप दादा था, जो पूर्वज था, बरसों बरसों से इस देश को लूटा, उसका जवाब क्या देगा? तीसरे साल में इनको दिमाग खराब हो रहा है, तीसरे साल इनको लग रहा है। आ 30 साल में ये नहीं देखा कि 30 साल में जिसके इनका बाप दादा खटिया कुर्सी पर बैठने के लिए नहीं देता था, उसको भी बाबू लालू प्रसाद यादव जी खटिया कुर्सी पर बैठाया। जो डीएमएसपी के आंख में आंख मिला के नहीं बोलता था, उसको भी सामने में कुर्सी पर बैठा के आंख में आंख मिला के बोलवाने का काम किया। प्रशांत पांडे जो बोलते हैं तो वह हारमोनिया बजाने की बात बोलते हैं का हम अपना पे, इनका प्रवक्ता बोला है कि बिहार के लोग हमको पैसा देते हैं, चंदा देते हैं।
वो अपने, अपना हारमोनियम खुद बजाते हैं।
देखिए इसका नेता क्या बोलता है, इसका प्रवक्ता क्या बोलता है। इसका नेता बोलता है कि बिहार के लोग हमको एक रुपया नहीं देते हैं, बिहार के लोग भूखा नंगा है, वह हमको कहाँ से रुपया देंगे। और इनका प्रवक्ता बोलता है कि बिहार के लोग चंदा देते हैं, उनके चंदा पर चलते हैं। और इनका नेता कहता है कि हम अपने पैसा से हारमोनिया कीन के बजाते हैं, तो अगर बंदर को भी ट्रेनिंग दे दिया जाता है तो वो भी हारमोनिया बजाने लगता है। तो हम इससे ज़्यादा कुछ नहीं समझते हैं प्रशांत किशोर।
क्या रहे लूटे हैं आप लोग।
पहले लूटे हैं तो उनके पास जो फाइल है सबूत के साथ न बोलेंगे, मुंह से बोलेंगे। हम लोग को 30 साल लूटे हैं, इनका बाप दादा पुरखापति ब्राह्मणवादी व्यवस्था इस देश को सदियों से लूटते आ रहा है। ये जब ये कहाँ जाएंगे, ये मुसलमान के बीच जाएंगे, ये दलित के बीच जाएंगे, ये पिछड़ा के बीच जाएंगे, ये अत्यंत पिछड़ा के बीच जाएंगे। ये प्रशांत पांडे हैं, ब्राह्मण हैं, ये कभी ब्राह्मण के बीच जाते हैं? कभी ब्राह्मण के मीटिंग क्या है करके देखे थे? जिसको अपना जात जात नहीं मानता है, नेता नहीं मानता है, वो दोसर जात के नेता बनने के लिए चला है। कभी नेता नहीं बनेगा। और इसके जैसा जैसा बिहार में कितना नचनिया आया, कितना गया नाच के, फिर कह रहे हैं ये नचनिया है।
फिर नचनिया बोल रहे, फिर आपको जवाब देंगे वो।
एक बार बीजेपी से पैसा लेके उस जवाब दे दिया तो ये जवाब दे दिया तो क्या दिक्कत है?
डर नहीं लग रहा आपको, जवाब दे दिए हैं।
हम आज भी कह रहे हैं, आज भी कह रहे हैं, हम आज भी कायम हैं।
हम्म, अपने बात पे कायम है, नचनिया वाले बात पे। हाँ,
अगर बंदर को भी हारमोनिया के ट्रेनिंग दे दीजिएगा तो वो भी बजा लेगा, आज भी हम कायम हैं।
बंदर से तुलना कर रहे हैं प्रशांत किशोर का।
अब आप बोल रहे हैं बंदर के भी ट्रेनिंग दीजिए हारमोनिया बजाने के, देखिए वो हारमोनिया बजाता है कि नहीं बजाता है।
उनके कहने का मतलब हम अपने पैसा से चल रहे हैं।
तो कहने का मतलब, कहने का मतलब यह है हमारा कि प्रशांत किशोर अपने मुंह से इस बात को सिद्ध कर दिया कि वास्तव में हम नचनिया।
हाँ हाँ,
और एक चैनल हम उसका देख रहे थे, हम एक इंटरव्यू देख रहे थे, उसमें वो बोल रहे थे कि जितना बिहार के लोग हैं सभी लोग घर से एक एक बेटी को आप हमसे जोड़िए, उनको हम यूट्यूब पर जोड़ेंगे और यूट्यूब से हम कमाने का जरिया उनको बनाएंगे।
हम्म,
तो जैसे वो नचनिया है वैसे सब माई बहन के यूट्यूब पर ही कहेगा नाचने के लिए, वही काम बिहार के लोग करेगा।
रोजगार आप लोग रोजगार नहीं दिया, आप लोग का सरकार था तो वो रोजगार उपलब्ध करवा रहे हैं।
हाँ? हम ही, हम ही लोग, हम ही लोग हमारे नेता सरकार में आए और हम लोग सरकार में आए, तब हम लोगों के नेता आदरणीय बाबू tejashwi yadav जी ने पाँच लाख लोगों को नौकरी दिया। उनको पता नहीं है नचनिया के।
उन्हीं को नौवीं फेल कहते हैं, कहते हैं कि ग्रेजुएट पास लड़का कैसे नौवीं फेल को अपना मुख्यमंत्री मानेगा।
हाँ? ग्रेजुएट पास इसके जैसा जैसा ग्रेजुएट हम लोगों के इलाका में बकरी चराता है, जाके देखिए।
हम्म,
बीए पास लोग बकरी चराता है, जाके देखिए। और इनके जैसा जैसा लोग हम लोगों के इलाका में बहुत वैसा बीए पास है जो बकरी चराता है। हैं? आ इनका जो हम लोगों के नेता के जो कहते हैं, तो इनका आका जो मोदी जी हैं जिनके सहारे ये चल रहे हैं, वो उनका डिग्री ये कभी देखे हैं?
मोदी जी के सहारे कहाँ चल रहे हैं?
हैं?
बोल रहे हैं कि हम गठबंधन नहीं करेंगे, अकेले 243 सीट पे लड़ेंगे।
माल लेके बीजेपी से, हाँ एकदम बीजेपी।
कैसे मान ले ले?
अच्छा, ये बीजेपी से जब तक माल नहीं लेता है तब तक ये पैंसठ परसेंट जो आरक्षण अत्यंत पिछड़ा के खत्म किया उस पर क्यों नहीं बोलता है? जब तक ये बीजेपी से माल नहीं लेता है, वो मुस्लिम का जो है सो वक्फ बोर्ड वाला उसका खत्म कर रहा है उस पर।
मुसलमान को टिकट दे रहे हैं, दलित को प्रदेश अध्यक्ष बना रहे हैं।
सुनिए, आप हमारी पहले आप हमारी बात सुनिए तब जवाब दीजिए।
हाँ बोलिए।
जब, जब यह हितैषी है मुसलमान के तो वक्फ बोर्ड पर क्यों नहीं बोल रहा है?
हम्म,
खाली टिकटे देगा और उसका संपत्ति जो केंद्र सरकार छीन रहा है उस पर क्या बोलेगा? प्रशांत पांडे नहीं बोलेगा तो क्या बोलेगा? बोले प्रशांत पांडे है दम प्रशांत पांडे में, क्यों नहीं वक्फ बोर्ड पर बोलता है? क्यों नहीं आरक्षण खत्म कर दिया उस पर बोलता है? क्यों नहीं देश में जातीय जनगणना पर बोलता है? क्यों नहीं बिहार में विशेष राज्य के दर्जा पर बोलता है? दही जम गया है मुंह में प्रशांत पांडे को। ए प्रशांत पांडे, ये चुलबुल पांडे है, ये चुलबुल पांडे है।
चुलबुल पांडे है।
आज से इसका नाम हम चुलबुल पांडे रख दिए हैं और इससे कुछ बिहार में होने वाला।
हाँ, चुलबुल पांडे क्यों रख?
चुलबुल पांडे इसलिए रखे हैं कि चुलबुल चुलबुल करते रहता, बिहार में होना जोना कुछ नहीं, यहाँ कुछ बोलना है वहाँ कुछ बोलना है वहाँ कुछ बोलना है, तो इसका नाम आज से चुलबुल पांडे रख दिए हैं।
हाँ, अच्छा, बार बार पांडे पांडे का है बोलो तो अपना नाम प्रशांत किशोर कहते हैं।
प्रशांत किशोर ये क्यों अपना नाम प्रशांत पांडे के, इनका पिताजी जब नाम पांडे लिखाता है तो ये क्यों नहीं पांडे लिखाता है? हमारा पिताजी नाम लिखाता है असरफी सदा, हम लिखाते हैं rambriksh sada, तो इनका पिताजी जब पांडे लिखाता है तो ये क्यों नहीं पांडे लिखाता है?
हम्म।
यह लोग को दिग्भ्रमित करने के लिए चाह रहा है। यह जो है ना, शेर के खाल पीन के भेड़िया के साथ छुपना चाह रहा है।
हाँ।
यह शेर के खाल पीन के यह दलित पिछड़ा अत्यंत पिछड़ा को जो है उनको गिलना चाह रहा है, निगलना चाह रहा है, तो वह होने वाला नहीं है। अब हमारा पिछड़ा अत्यंत पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक सभी लोग जान गए हैं कि ये चुलबुल पांडे, जिसको आप लोग प्रशांत किशोर कहते हैं, उसको हम प्रशांत पांडे कहते हैं, आज से चुलबुल पांडे कहते हैं। या सभी लोग जान गए हैं कि एक भेड़िया शेर के खाल पीन के हम लोगों के बीच में दिग्भ्रमित करने के लिए आया।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। प्रशांत किशोर का नया नाम भी रख दिए सदा जी, चुलबुल पांडे। बाकी आपको हमारी पूरी बातचीत कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।